हेलो एवरीवन, मेरा नाम तुषार, तुषार भारद्वाज और ये आपका अपना फेवरेट चैनल Science World. आज की वीडियो में हम animal tissue के बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि भाई animal tissue का जो फ्लो चार्ट है वो किस तरीके से तैयार किया जा सकता है, क्योंकि animal tissue को चार अलग-अलग कैटेगरी में बांटा जाता है और उसके अंदर भी बहुत सारे पार्ट्स आते हैं, तो इसलिए फ्लो चार्ट के बारे में मालूम होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो का टॉपिक animal tissues. देखिए, animal tissue को चार अलग-अलग कैटेगरी में बांटा हुआ है, muscular tissue, connective tissue, nervous tissue और फोर्थ कैटेगरी है epithelial tissue. किसी को भी आप आगे पीछे ले सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो epithelial tissue को हम सबसे पहले डिस्कस करते हैं कि इसमें क्या-क्या पार्ट्स पॉसिबल हैं। अब देखिए, epithelial tissue को पांच अलग-अलग कैटेगरी में बांटा गया है। Squamous epithelial tissue, cuboidal epithelial tissue जो क्यूब लाइक होते हैं, बेसिकली स्ट्रक्चर के आधार पर है ना। Number third columnar epithelial tissue, ciliated जिसमें सीलिया पाए जाते हैं, और ग्लैंडुलर epithelial tissue. ठीक, तो first, second, third, fourth, fifth, ये पांच सेक्शन हैं जो epithelial tissue के अंदर आपको कवर करने होते हैं। नेक्स्ट आता है मस्कुलर animal tissue. जो मस्कुलर टिश्यू होते हैं वो स्ट्रिप्ड, अनस्ट्रिप्ड जिसको आप नॉन स्ट्रिएटेड भी लिख सकते हैं, और नंबर थर्ड Cardiac. ठीक है, तो स्ट्रिप्ड, अनस्ट्रिप्ड और Cardiac, ये तीन कैटेगरी में बटा होता है मस्कुलर टिश्यू। ठीक है, तो याद रखना है आपको epithelial tissue के पांच सेक्शन होते हैं और मस्कुलर टिश्यू के तीन सेक्शन बनाए गए हैं। ठीक है, Connective tissue नंबर थर्ड, ये जो Connective tissue होता है इसको भी कुछ कैटेगरी में बांटा जाता है। देखिए, इसीलिए फ्लो चार्ट बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। हालांकि फ्लो चार्ट एग्जाम में नहीं आता है, लेकिन फ्लो चार्ट की मदद से आप एक कनेक्शन बना लेते हैं कि भाई कौन सा पार्ट किस कैटेगरी के अंदर आना चाहिए। ठीक है, चलिए अब देखते हैं कि Connective tissue किन किन फॉर्म्स में मिलता है ना। Areolar tissue, second dense regular tissue, third adipose tissue, fourth skeletal tissue और last number five vascular tissue, जिसको फ्लूइड टिश्यू भी कहा जा सकता है। ठीक है, तो areolar tissue, dense regular tissue, adipose tissue, skeletal tissue और वस्कुलर टिश्यू, जिसको फ्लूइड टिश्यू के नाम से भी जाना जाता है। तो पांच कैटेगरी हैं किसके अंदर, Connective tissue के अंदर। सेम उसी तरीके से जैसे कि epithelial tissue में भी कैटेगरी बनाई गई थी, क्योंकि वहां पर भी टोटल पांच सेक्शन थे। ठीक है, मस्कुलर में सिर्फ तीन होते हैं। नेक्स्ट आता है और लास्ट nervous tissue. जो nervous tissue होते हैं इसमें कोई पार्ट नहीं है, सीधा nervous tissue में आपको न्यूरॉन के बारे में एक्सप्लेनेशन देनी होती है और बाकी डिवीजन कुछ नहीं है इसके अंदर। अब चलिए आगे चलते हैं। तो Connective tissue जो है ना हमारे पास, इसके अंदर जो पांच सेक्शन थे उसमें से कुछ पार्ट्स को फर्दर डिवाइड किया हुआ है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं डेंस रेगुलर टिश्यू जो होते हैं या डेंस रेगुलर Connective tissue आप बोल सकते हैं, इसको दो पार्ट में बांटा गया है, टेंडन और लिगामेंट। याद रखिएगा टेंडन और लिगामेंट ये डेंस रेगुलर Connective tissue के अंदर आते हैं, जो अपने आप में एक टाइप है Connective tissue का। जो वस्कुलर टिश्यू होता है, जिसको हम फ्लूइड टिश्यू के नाम से भी जानते हैं, इसको भी आप दो अलग-अलग पार्ट्स में बांटते हैं, वो है ब्लड और लिम्फ। ठीक है, जो स्केलेटल टिश्यू है, स्केलेटल टिश्यू के अंदर भी सॉफ्ट bone और हार्ड bone, मतलब कार्टिलेज और bone, इन दो पार्ट्स में आपको बांटना होता है। क्लियर? तो आई थिंक आप समझ गए होंगे कि फ्लो चार्ट जो होता है वो कितना इंपॉर्टेंट है। अगर हमें फ्लो चार्ट के बारे में मालूम नहीं है animal tissue के, क्योंकि इसमें बहुत सारे पार्ट्स हैं, ठीक है, तो जैसे मान लीजिए क्वेश्चन आता है कि भाई टेंडन क्या है, tendon is a type of क्या, किस तरह का टिश्यू है, तो आप क्या लगाएंगे, मस्कुलर टिश्यू है, epithelial tissue है। जब तक आपको फ्लो चार्ट मालूम नहीं होगा तब तक आप नहीं समझ पाएंगे कि भाई टेंडन और लिगामेंट तो डेंस रेगुलर Connective tissue होते हैं, जो एक टाइप है Connective tissue का। तो आई थिंक आप समझ गए होंगे कि फ्लो चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, आपकी खुद की हेल्प करेगा, एग्जाम में नहीं आएगा लेकिन आपको समझने में मदद करेगा कि कौन सा टाइप किस कैटेगरी के अंदर शामिल होना चाहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।